अगर दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले एंड बेल आइकन के बटन पे प्रेस करके नोटिफिकेशन को आप एक्टिव कर ले, जिससे मेरे चैनल पे सारे वीडियोस का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। इसके अलावा आप मेरे वेबसाइट पे जाके आप विजिट कर सकते हैं C M A Rohan Sharma dot in, जहां पे आपको सी एम ए से रिलेटेड काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन मिलते रहेंगे। My new video and इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप सी एम ए कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो कितने लेवल से क्या मार्क्स आपको लाने पड़ेंगे सी एम ए में। इन शॉर्ट, बहुत शॉर्ट वीडियो है, I think इससे ज्यादा शॉर्ट वीडियो नहीं हो सकती। सो, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे सारे वीडियोज के अपडेट आपको मिलते रहे। तो मैं बात करता हूँ, देखो सी एम ए में तीन लेवल है, foundation, intermediate and final. Total twenty subjects है सी एम ए में। फाउंडेशन में फोर सब्जेक्ट्स है, इंटरमीडिएट में एट सब्जेक्ट है एंड फाइनल में भी एट सब्जेक्ट है। इंटरमीडिएट में एट सब्जेक्ट को दो ग्रुप बना दिया गया है और फाइनल में भी एट सब्जेक्ट को दो ग्रुप बना दिया गया है। आपको मिनिमम जैसे फाउंडेशन में चार सौ मार्क्स का टोटल पेपर होता है जिसमें आपको दो सौ मार्क्स लाने हैं। इंटरमीडिएट में दो ग्रुप है तो ईच ग्रुप में चार सौ मार्क्स हैं और जिसमें आपको दो सौ लाना है। सेम फाइनल में भी एज it is है। एंड अगर आप बोथ ग्रुप देते हो तो आपको आठ सौ मार्क्स का टोटल पेपर होगा जिसमें आपको चार सौ मार्क्स लाने पड़ेंगे। मिनिमम पर पेपर में आपको चालीस मार्क्स लाने कंपलसरी है। इसके अलावा मैं बात करूँ एडमिशन के लिए तो आप फाउंडेशन में आप क्लास टेंथ के बाद आप इनरोल करवा सकते हो। इसके अलावा जब आप क्लास ट्वेल्थ पास आउट हो जाओगे तभी आप सी एम ए फाउंडेशन का पेपर दे पाओगे ट्वेल्थ पास आउट होने के बाद। इसके अलावा अगर आप इंटरमीडिएट की बात करो तो इंटरमीडिएट में आपको आने के दो तरीके हैं, या तो आप C M A foundation pass out करके आप इंटरमीडिएट में आ सकते हो या फिर आप डायरेक्ट ग्रेजुएशन से सी एम ए इंटरमीडिएट में एडमिशन ले सकते हो। इसके अलावा जब आप, आप इंटरमीडिएट में आप इनरोल करवा लेते हो तो आपको कुछ मैंडेटरी ट्रेनिंग है जो आपको करनी है, जिसमें एस ए पी की कोर्स है, एम एस ऑफिस का कोर्स है, ई फाइलिंग का कोर्स है एंड एक कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के सॉफ्ट स्किल ट्रेनिंग है। तो ये सारी मैंडेटरी ट्रेनिंग्स आपको करनी पड़ेगी तभी आप इंटरमीडिएट का पेपर दे पाओगे, अदरवाइज आप पेपर नहीं दे पाओगे। आप एक ग्रुप विदाउट ट्रेनिंग के दे सकते हो, लेकिन आपको दूसरे ग्रुप देने से पहले आपको सारी मैंडेटरी ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। फाइनल में अगर बात करते हैं तो आप इंटरमीडिएट क्वालिफाई होते हैं, आप फाइनल में आप इनरोल ले सकते हो। फाइनल में भी दो ग्रुप है और सेम यहाँ पे भी आपको पर पेपर फोर्टी मार्क्स लाने हैं और ईच ग्रुप में ट्वेंटी टू हंड्रेड मार्क्स लाने हैं। अगर आप सिंगल सिंगल ग्रुप देते हो, बोथ ग्रुप देते हो तो आपको फोर हंड्रेड मार्क्स लाने हैं टोटल में। यहाँ पे भी दो मैंडेटरी ट्रेनिंग है, एक सेवन डेज का इंडस्ट्रियल ओरिएंटेशन ट्रेनिंग प्रोग्राम है और एक फिफ्टीन मंथ की मैंडेटरी ट्रेनिंग है जो आपको किसी सी एम ए या फिर किसी कॉर्पोरेट में करनी है। अगर आप ऑलरेडी जॉब कर रहे हो और सीएमए इंस्टीट्यूट के बताए गए फील्ड में कर रहे हो, जैसे अकाउंट, फाइनेंस, टैक्सेशन, इन सब में अगर आप जॉब कर रहे हो तो आपकी जॉब की एक्सपीरियंस काउंट कर ली जाएगी, आपको अलग से ट्रेनिंग करने की जरूरत नहीं है। सो इन शॉर्ट ये सारा कुछ था। जब आप फाइनल क्वालिफाई कर जाओगे फिर सीएमए इंस्टीट्यूट कैंपस करवाती है, आप कैंपस में पार्टिसिपेट कर सकते हो। और जब आपके पास टोटल थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस हो जाएगा, यानी आपकी फिफ्टीन मंथ की मैंडेटरी ट्रेनिंग प्लस बैलेंस जो पीरियड बचता है उन सबको मिला के अगर थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस हो जाएगा तो आप सीएमए इंस्टीट्यूट का मेंबर्स बनने के लिए आप एलिजिबल हो जाते हो, आप मेंबरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हो। होप सो कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, कमेंट करना बिल्कुल ना भूले। Thanks for watching this video. Bye, take care and best of luck.